जी हाँ दोस्तों, आज आप इसको देख करके लगेगा कि ये एलोवेरा है। आज मैं जिस वनस्पति की ओर ले जा रहा हूँ वो एलोवेरा नहीं है, ये है पत्थर चट्टा। ये शुद्ध पत्थर चट्टा के रूप में जाना जाता है आयुर्वेद में। बहुत ही दुर्लभ और बड़ा पत्थर चट्टा के रूप में ये आयुर्वेद में अपनी जगह स्थापित किए है। इसके नाम से ही आपको प्रतीत हो रहा होगा। तो जहाँ तक इसमें मिनरल विटामिन की बात करें तो वो तो सारे इसमें मिनरल विटामिन्स भरे हुए हैं, क्योंकि ये एक हरी पत्ती है और मांसल गूदेदार पत्ती होने के कारण इसमें भरपूर मात्रा में मिनरल विटामिन है और ये अद्भुत वरदान है प्रकृति का। और दोस्तों, ये पत्थर चट्टा के नाम से ही आप समझ गए होंगे कि ये पथरी को तो बिल्कुल बाहर कर देता है। आपके लीवर में या अग्न्याशय में या फिर किडनी में यदि ये स्टोन है, पथरी है, तो उसके लिए ये ख़त्म कर देता है। इसके लिए आपको इसका एक चम्मच रस पीना चाहिए दो टाइम। इसका जूस निकाल लो और एक एक चम्मच दोनों टाइम पीना चाहिए। इसकी ये मात्रा होगी। और ये इसका यदि खाली पेट आप, ये बहुत बड़ा पत्ता है, छोटे जो पत्थर चट्टा होता है छोटी साइज़ का, तो उसका तो आप जो है दो पत्ते आप सुबह सुबह खा सकते हैं। तो जो बल है, पुरुषों का जो बल है, वो बहुत ही अत्यधिक मात्रा मात्रा में जो है बढ़ने लगता है। और साथियों, इसमें जो ख़ास बात है ये है कि ये शुक्र को जन्म देता है। ये बहुत बड़ी मात्रा में जो है शुक्र डेवलप करते हैं, विकसित करते हैं अंदर जाके। तो ये पुरुषों के लिए ख़ास औषधि के रूप में काम आता है। इसके अलावा कोई भी जो महिलाएँ जो दुबली पतली हैं या पुरुष दुबले पतले हैं, वो इसे एक शक्ति वर्धक औषधि के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत ये पौधा, आप इसके फूल देखें, आप पत्थर चट्टा के फूल इतने, ये समझ लो ऐसे लग रहा है जैसे संगमरमर के फूल बने हों। ये बहुत ही सुंदर और मोहक फूल, ये बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं। तो ये पत्थर चट्टा है और इसके और अधिक यूजेस के लिए आप all in one YouTube channel में संपर्क करके हमको अपनी समस्याएँ बता सकते हैं। हम उसके निदान और उपाय बताएँगे। धन्यवाद।